नमस्कार दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ सर्दियों का सबसे फेमस कॉम्बो सरसों का साग और मक्के की रोटी। तो चलिए सरसों का साग और मक्के की रोटी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम सरसों का साग लिया है और ये सरसों के साग का डंठल है जिसके रेशे निकाल लिए हैं। रेशे निकालने के बाद ये डंठल अंदर से काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, इन्हें साग में ज़रूर डालिएगा। अब ये 250 ग्राम पालक है। मैंने पालक और सरसों को बराबर बराबर लिया है और अब मैंने यहाँ पे 100 ग्राम मेथी के पत्ते लिए हैं। मेथी की मात्रा कम रखेंगे, नहीं तो साग कड़वा हो जाएगा। इन तीनों साग को मैंने अच्छे से धोकर रफली काट लिया है। तो चलिए अब इन्हें बॉईल करेंगे। साग को बॉईल करने के लिए मैंने एक कुकर को गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें एक कप पानी डाला है। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हरी पत्तियां पानी छोड़ती हैं। तो सबसे पहले कुकर में मैंने वो डंठल ऐड किए हैं। अब मैं इसमें सरसों का साग डाल रही हूँ। सरसों के साग में आप मेथी और पालक के सिवा मूली के पत्ते, गाजर के पत्ते, शलजम, चने का साग या बथुआ भी ऐड कर सकते हैं। कई सारे साग के सपोर्ट से ये साग बनाया जाता है क्योंकि सरसों के पत्ते कड़वे होते हैं। अभी साग को ऐसे ही रहने देंगे, जब ये नीचे बैठ जाएगा तब हम बाकी के साग ऐड करेंगे। और ये देखिए साग सिकुड़ गया है तो अब हम इसमें मेथी के पत्ते डालेंगे। मेथी के बाद पालक ऐड करेंगे। सरसों के साग में कलर बनाने के लिए और वॉल्यूम बढ़ाने के लिए पालक का यूज़ किया जाता है। वैसे तो सरसों का साग बनाने में काफ़ी समय लगता है, लेकिन कुकर में हम इसे इंस्टेंट बनाएंगे। अगर आपके पास समय है तो आप इसे हांडी में या किसी और बर्तन में ट्रेडिशनल तरीके से बना सकते हैं। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। अब इसमें लहसुन और अदरक ऐड करेंगे। तो मैंने लहसुन को काटा नहीं है, इसे छीलने के बाद ऐसे ही ऐड कर दिया है। और अब इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहें तो इस टाइम पे इसमें hari mirch भी ऐड कर सकते हैं। हम लोग कड़वा कम खाते हैं इसलिए मैंने नहीं डाला है। वैसे जब मैं ये साग बनाती हूँ तो इस टाइम पे मैं केवल इसमें नमक डालती हूँ और कुछ नहीं डालती हूँ, बाकी चीज़ें मैं बाद में ऐड करती हूँ। कुकर में जब साग बनाएं तो कुकर को तुरंत बंद ना करें, पाँच सात मिनट के बाद बंद करें। अब कुकर बंद करके लो फ्लेम पे एक सीटी लगाएंगे। और अब हम दूसरे साइड पे मक्के की रोटी की तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ पे ढाई कप makke ka atta लिया है, गुनगुने से थोड़ा गर्म पानी लिया है, एकदम गर्म पानी नहीं लिया है, नहीं तो हाथ जलने लगेगा। अब हम आटे में थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक को आटे में अच्छे से मिलाएंगे और मैं सेंधा नमक यूज करती हूँ, उसमें ढेला होता है तो उसे तोड़ लेंगे, अदरवाइज वो आटे में मिक्स नहीं होगा। और अब बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालकर makke ka atta तैयार करेंगे। एकदम ज़्यादा पानी डालने से makke ka atta गीला हो सकता है, तो पानी एकदम सावधानी से डालें। और यहाँ मैंने डो तैयार कर लिया है, तो इसके ऊपर दो tbsp refined तेल डालेंगे। तेल डालकर अब आटे को सॉफ्ट करेंगे। सॉफ्ट आटा लगाने से रोटियां बनाते समय टूटेंगी नहीं। आटे को सात से आठ मिनट तक बहुत अच्छे से गूंदेंगे और अभी कवर करके इसे साइड में रख देंगे। इधर कुकर में एक सीटी लग चुकी है तो मैंने गैस ऑफ कर दिया था। कुकर का प्रेशर निकल चुका है, तब इसे खोल लेंगे। साग को बॉईल कर लिया है तो अब हम इसे घोटेंगे। गैस ऑन कर लेंगे। मैं साग को करछी के पीछे वाले हिस्से से घोटूंगी। अगर आपके पास मथनी है तो आप उससे घोटें, उससे आसानी से हो जाएगा। आप चाहें तो साग को ग्राइंड भी कर सकते हैं, लेकिन पल्स मोड पे ग्राइंड करिएगा। साग की चटनी नहीं बनानी है, साग में साग की आत्मा जिंदा रहनी चाहिए। वैसे ग्राइंडर में ग्राइंड करने से ये काफ़ी जल्दी हो जाता है। अब मैं इसमें makke ka atta डाल रही हूँ। अभी मैंने इसमें केवल दो टेबल स्पून makke ka atta डाला है। आटा डालते ही इसे तुरंत मिलाएंगे, जिससे इसमें कोई लम्स ना पड़ जाए। आटा डालने से साग में थिकनेस आ जाती है और इसे घोटने में भी काफ़ी मदद मिलती है। साग घोटने के लिए आप घर में किसी की हेल्प ले सकते हैं, जैसे मैंने लिया है। एकदम परफेक्ट साग घोट लिया है। तो अब मैं इसमें दो टेबल स्पून makke ka atta और ऐड कर रही हूँ, क्योंकि अभी ये गीला है और इसका टेक्सचर थोड़ा थिक हो जाए। आटा डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएंगे, जिससे आटा भी साग के साथ पक जाए। और ये देखिए साग की कंसिस्टेंसी अब एकदम परफेक्ट है। इसे ऐसे ही रखना है। साग रेडी है, तब इसका तड़का तैयार करेंगे। तो मैंने साग को दूसरे बर्नर पे शिफ्ट कर दिया है और इधर एक तड़के वाला बर्तन गैस पे चढ़ा दिया है। अब बर्तन में तीन टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे। आप घी से भी तड़का लगा सकते हैं। मैंने साग में पहले ही घी ऐड कर दिया है, जिससे उसमें घी का फ्लेवर रहे। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद उसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे। आप चाहें तो मेथी भी डाल सकते हैं। लहसुन ऐड करेंगे। तो मैंने 12 से 15 लहसुन को बारीक चॉप करके डाला है। अब प्याज डालेंगे। तो दो मीडियम साइज की प्याज को बारीक चॉप करके डाल देंगे। अब इसमें इसी टाइम पे एक hari mirch बारीक चॉप करके डालेंगे और थोड़ी सी adrak डालेंगे, इसे भी चॉप कर लेंगे। अब प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। देखिए प्याज का कलर बदल गया है। तब इसमें एक पिंच heeng डालेंगे। Heeng का टेस्ट अच्छा लगता है। और अब प्याज को बर्तन में एक साइड पे करके इसमें दो khadi lal mirch डालेंगे और एक टीस्पून kashmiri lal mirch डालेंगे, जिससे साग देखने में अच्छा लगे। तड़का तैयार है तो इसे साग में डाल देंगे और मिलाएंगे। देखिए साग देखने में कितना सुंदर लग रहा है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तब इसे कवर कर देंगे जिससे खुशबू निकल ना जाए। सरसों का साग तैयार है। तो चलिए मक्के की रोटी बना लेते हैं। आटा सेट हो गया है, तब इसे एक बार मसल लेंगे। अब लोई निकालेंगे। मक्के की आटे की लोई थोड़ी बड़ी लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे। अब इसे प्रेस कर लेंगे। दोनों साइड से प्रेस करके इसका साइज इंक्रीज कर लेंगे। आटे के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और अब हल्के हाथ से इसे रोल करेंगे।
आटे को इस तरीके से हाथों से घुमाएंगे और हर तरफ से बराबर बेल लेंगे। मक्के की रोटी साइड से फटती है, वैसे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप ऐसी रोटी नहीं चाहते हैं तो आप इसे किसी डिब्बे के ढक्कन या कटर से काट लें और इसका एक्स्ट्रा आटा हटा दें। ये देखिए, गोल मटोल मक्के की रोटी तैयार है। तो चलिए अब इसे सेक लेते हैं। रोटी सेकने के लिए मैंने एक लोहे का तवा गैस पे चढ़ाया है। तवा एकदम गर्म है तो गर्म तवा पे रोटी डाल देंगे। रोटी डालने के बाद 15-20 सेकंड तक इसे एक साइड से सिकने देंगे। अब रोटी को पलट देंगे और दूसरे साइड से इसे पहले साइड से ज़्यादा सेकेंगे। दूसरे साइड से रोटी को सेक लिया है, तब हम इसे डायरेक्ट फ्लेम पे डालेंगे। अब रोटी को उलट पलट करके पकाएंगे और ये देखिए फूली फूली मक्के की रोटी तैयार है। सरसों का साग और मक्के की रोटी तैयार है। तो चलिए थाली लगा लेते हैं। आप भी आसान तरीके से कुकर में सरसों का साग बना सकते हैं और मक्के की रोटी को भी शेप दे सकते हैं। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार होते हैं। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।